ओम स्री गनेशायनमा दोस्तो एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्तिक स्वागत है दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 29 जनवरी सौंबार के रासी फल के बारे में कि यह दिन मेश रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फायदा होगा, किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनी शर्यव्यापार कैसा रहेगा और सुवास्त की महत्पपुर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आपके वित्य इस्तिती में काफी सुधार आ जाएगा कुछ नया सुरू करने के लिए आज का समय आपके लिए बहुती अनुपूल है आपकी महनत वे प्रियास के सार्थक परिणाम आज आपके सामने आएंगे विवायोगे लोगों के लिए किसी अच्छे रिष्टे संबनित बात चीत घर में सुरू हो सकती है दोस्तो समाज वे रिष्टेदारों में आपके प्रभाव साली व्यक्तित्व वे सरल स्वयभाव की वज़े से मान प्रतिष्टा बनी रहेगी समय कुछ मिला जुला प्रभाव आज आपके लिए लेकर आने वाला है परन्तु उसे बहतरिन बनाना आपका काम है कुछ समय से नजदी के रिष्टेदारों के बीच जो गिले शक्वे चल रहे थे आज वे किसी के माध्यमता से दूर हो जाएंगे और रिष्टे में दोबारा मधुरत आएगी प्रतिष्ट लोगों से मेल जोल बड़ेगा जो आपके लिए भविष्टे के लिए बहुती लाबदायक साबित होगा धार्मिक इस्थल में जाने का आज प्रोग्राम बनेगा जिससे बहुत अधिक शान्ती और हलका आप महसूस करेंगे घर में सुक्षविदा संबंदित वस्तू के भी खरीदारी होगी कोई कीमिती उपवार भी आज आपको मिल सकता है विध्यार्तियों को अपनी नोकरी संबंदित किसी छेत्र में इंटर्व्यू में सफलता के योग बन रहे हैं इसलिए पूरी महनत से अपने कारे पर प्रियासरत रहें अपने उसूलों और सिध्धानतों से किसी भी प्रिकार का समझोता आप ना करें प्रभावसाली वे प्रतीबावान लोगों के साथ में अधिक समय व्यतीत करें इससे आपके आत्म बल वे आत्म विश्वास में व्रद्धी होगी तथा नकारात्मक विचार दूर होंगे भग्या से अधिक अपने कर्म पर आज विश्वास रखें दिन आपके लिए आज का बहुती अच्छा है दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो किसी परिवारिक मसले को लेकर भाई बहनों के बीच कहा सुनी हो सकती है घर के बुजर्गों की सला से संबंदों को खराब होने से बचाएं धर्म के नाम पर कोई आपका नु साथ आपको भी अपने स्वयभाव से एगो को खत्म करना होगा जिससे प्रेसानिया जल्द ही हल होंगी किसी भी योजना पर कार्य करने से पहले उस पर अच्छी तरे से विचार आप हवश्च करें किसी दुखत समाचार मिलने से कुछ समय के लिए मन में उदासी और नकार अत्मक विचार उठ सकते हैं परंतु आप जन्द ही सहज हो जाएंगे विध्यारती वर्ग पढ़ाई की अपेक्छा फालतु गलत फैमियों पर अधिक ध्यान देंगे अपने महत्मपूर्ण कागजातों को बहुती अधिक समाल कर रखें क्योंकि अगर खो गए तो अधिक ध्यान ना देने की वज़े से कुछ नजदी की लोग आपसे नाराज रह सकते हैं परंतु इन बातों पर ध्यान ना देकर आप अपने कर्म पर लगे रहें परंतु घर के वरिष्ट लोगों का मान सम्मान अवश्य से बना कर रखें दोस्तो बात कर लेते हैं जापक विपरीत लिंगी मित्र के अचानक ही मिलने से आपको आश्चर्य जनक प्रसन्नता महसूस होगी घर परिवार का वातावरन आज बहुती शुकद रहेगा पती पतनी का आपसी सयोग घर में शुक्षांती बना कर रखेगा प्रेम संबंदों के भी आने वाले समय में विवा मे परिणित होने के पूर्ण रूप से योग बन रहे हैं जीवन साती का आपको आपके कारों में पूर्ण रूप से शहयोग प्राप्थ होगा तथा घर में भी शकार अत्मक वातावरन बना रहेगा दोस्तों साथ साथ अपनी व्यस्तता में से कुछ समय परिवार वे कालना आपके लिए आवशक है इससे परिवार में आपकी रेस्पेक्ट और अधिक बढ़ेगी दोस्तों बात कर लेते हैं जापका वैवशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों वैवशाय में अभी वरतमान परिस्थितियां का प्रभाब बन रहा है धन संबंदित लेने द रहेगा कारे छित्र में अगर किसी प्रकार का निवेश करने की आप सोच रहे हैं तो आज उस कारे को बहुती गंभीरता से अंजाम दें इससे आपको भैतरीन रिजल्ट प्राप्त होंगे दिन आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा नोकरी में भी नई संभावनाएं मि प्रात्मिक तादें तथा वैवसाइक गतिविद्यों पर भी अपनी पैनी नजर रखें साथी साथ नोकरी पेशा व्यक्ति भी ओफिस में कॉल्टिक्स के सिकार हो सकते हैं थोड़ा सावधान रहें दोस्तों साथी साथ आज आप किसी कारणों से कारे छेत्र में अधिक सम प्राप्त होगा वैवसाइक छेत्र में आपकी कारे छमता वैकाबियत की वज़े से काम्याबी आपके द्वार खट खटा रही हैं इसलिए प्रतेकारों को आप आज बहुती गंभीरता से लें नोकरी पेशा व्यक्तियों को भी उनकी कारे छमता के लिए प्रोतसान उरजा से भरपूर रहेंगे आज आप अपने आप को काफी तंद्रुस्त और तनाव मुक्त महसूस करेंगे या दोस्तों आज का समय आपके स्वास्थ के लिए आज से बहुती अच्छा समय रहने वाला है दोस्तो साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशेश उपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इश्वनान आदिश निर्वत्र होने के बाद किशी तालाव के किनारे जाकर मचलियों को आटे की छोटी छोटी गोलियां बना कर खिलाएं जा दोस्तो ऐसा करने से धन संबंदित सभी प्रेशानियों का अंत होता है और भगवान भोलेनात आपसे बहुत ज़्यादा प्रसन होते हैं और भगवान भोलेनात के किरपा आप पर सदे बनी रहेगी जा दोस्तो आप इस उपाय को वश्य करें आपको वश्य ही विशेस ला आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै भोलेना तवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद